Hello everyone, welcome back to my channel RIZWANA ASHIF और मैं हूँ रिजवाना, आपकी दोस्त एंड आपकी होप। तो कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कोई रेमेडी शेयर करने वाली नहीं हूँ, कोई ऐसा घरेलू नुस्खा नहीं शेयर कर रही हूँ। जी हाँ गाइज़, आज मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस वीडियो में बात करने वाली हूँ neem के पत्तों के बारे में। neem के जितने भी पार्ट्स होते हैं उनके बारे में आज आप मैं बा, बात करूँगी इस वीडियो में। जी हाँ गाइज़, neem एक ऐसा पेड़ है, एक ऐसी औषधि है जो आपके रूट से लेके आपके पैर तक के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो गाइज़ अगर आप लोग जानते हैं neem के बारे में पहले से ही कुछ ऐसी बातें जो मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं neem के बारे में। तो गाइज़ neem एक ऐसा पौधा है जो औषधीय गुणों से भरपूर है। जी हाँ, सदियों से इस पौधे का इस्तेमाल, इस पेड़ का इस्तेमाल औषधि के रूप में किया जा रहा है। पाउडर के रूप में, पेस्ट के रूप में और टोनर के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। रिसेंट में ही मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था neem टोनर, जो कि आपके हेयर्स के लिए मैंने यहाँ पर शेयर किया था, हेयर टोनर आपके साथ शेयर किया था। तो गाइज़ अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि हेयर टोनर आप किस तरह बनाएं तो वो वीडियो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं neem के बारे में। तो ये सच है गाइज़ कि neem की पत्तियों को खाने से आपके शरीर के ऐसे ऐसे रोग जो आप लोगों को पता भी नहीं होंगे वो दूर हो जाते हैं। तो यहाँ पर आज मैं बात करूँगी कि neem की जो पत्तियाँ हैं आप उनका सेवन कैसे कर सकते हैं, आप पेस्ट के रूप में किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, टोनर के रूप में, और पाउडर कैसे बना सकते हैं neem की पत्तियों का। तो गाइज़ ये तो आपने बहुत सुना होगा कि neem की पत्तियाँ खाने से हमें बेनिफिट्स मिलते हैं, लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आप neem की पत्ती का सही तरीके से सेवन किस तरह कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाली हूँ। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आपकी एक लाइक से हमें मोटिवेशन बहुत ज़्यादा मिलती है, हमें मोटि हम मोटिवेट होते हैं नई से नई वीडियो बनाने के लिए और अच्छी से अच्छी, अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो गाइज़ neem जो है बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल एक पेड़ है जो आपको हर जगह अवेलेबल हो जाता है, हर जगह मिल जाता है, नॉर्मली आपको हर जगह दिखाई देता है। चाहे आप पार्क में चले जाइए, चाहे आप बगीचे में चले जाइए, नॉर्मली आप रास्ते में भी चलते हैं तब भी आपको neem के पेड़ काफ़ी ज़्यादा दिखते हैं, क्योंकि neem एक ऐसा एक ऐसा आप बोल सकते हैं औषधीय पौधा है जो औषधीय गुणों से भरपूर है। जी हाँ, जो आपने देखा होगा पुराने जो वैद्य होते थे वो neem की पत्तियों से, neem की टहनियों से, neem की आ, मतलब neem का इस्तेमाल करके ऐसे ऐसे औषधि बनाया करते थे जिससे पहले के टाइम में लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ करती थी। तो अगर अगर यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि गाइस अगर आपको शुगर की दिक्कत है, आप शुगर पेशेंट हैं तो आप neem की पत्तियों का इस्तेमाल करें। ये आपने सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी आपको किस तरह से neem की पत्तियों का सेवन करना है। जी हाँ गाइस, आपको neem की पत्तियाँ खानी है, लेकिन आपको खाना किस तरह से है, आपको neem की पत्तियाँ लेनी है और आपको neem की जो पुरानी पत्ती होती है आपको वो नहीं लेनी। ये देखिए vedio में दिख रहा है आपको, इस तरह की आपको पत्ती नहीं लेनी है। आपको neem की जो कोमल पत्तियाँ होती हैं, जो नई, जो बच्ची एकदम निकली निकली होती हैं, वो पत्तियाँ आपको लेनी होती है। जो नॉर्मल, जो एकदम मतलब आप बोल सकते हो बिल्कुल कोमल जो पत्तियाँ होती हैं, बिल्कुल नरम वाली, जो हल्की हरे कलर की होती हैं, वो आपको पत्तियाँ खानी है। सिर्फ दो पत्तियाँ आपको लेनी है सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ, और उसके बाद आपको अगले दिन पत्तियाँ नहीं लेनी है, उसके बाद आपको उसके अगले दिन पत्ती लेनी है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको एक दिन छोड़कर एक दिन ये पत्ती का सेवन करना है और आपको हफ्ते भर लेनी है। उसके बाद आपको रिज़ल्ट दिखने लगेगा। अगर आपको ये सूट करते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप आ, इसका कड़वापन नहीं बर्दाश्त कर पा रहे हैं या फिर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम इससे हो रही है स्टमक से रिलेटेड, तो आप इसे इनफ कर दीजिए, वहीं आप इसे स्टॉप कर दीजिए। गाइस, neem की पत्तियों का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अगर आपको फेस पर पिंपल प्रॉब्लम, एक्ने प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो पेस्ट के रूप में इसे इस्तेमाल किया जाता है। और इस पत्तियों का, इसकी पत्तियों का जैसे मैंने आपको बताया, ये देखिए ये हैं इसकी कोमल पत्तियां जिनका सेवन आप कर सकते हैं। और अगर आपको आपके फेस पर पिंपल प्रॉब्लम है तो आप इसको खाइए, इसको खाइए हफ्ते में तीन बार, और आपको धीरे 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 आपका जो ब्लड है वो प्योरीफाई होने लगेगा। neem की पत्तियों का सेवन स्पेशली इसीलिए किया जाता है आपके ब्लड को प्योरीफाई करने के लिए। इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके ब्लड को साफ़ करती हैं। जब आपके ब्लड के अंदर इन्फेक्शन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, आपके ब्लड में इन्फेक्शन हो जाता है, तब पिंपल्स की प्रॉब्लम स्किन में ज़्यादा पाई जाती है। तो आप इसका सेवन कीजिए और आप हफ्ते में इसे तीन से चार बार ले सकते हैं और इनफ है इतना। आप धीरे धीरे देखेंगे आपकी फेस पर जो पिंपल प्रॉब्लम है वो धीरे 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 ख़त्म होने लगी है। नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी इसकी टहनी का इस्तेमाल। देख सकते हैं आप, इसकी ये कोमल सी टहनी है। आपने देखा होगा neem की जो पत्ती होती है गाइस, neem का जो पेड़ होता है उसका तना काफ़ी मोटा होता है, काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है। तो उसमें से जो इस तरह की टहनियाँ होती हैं neem की, आप इसके साथ दातुन कर सकते हैं। जी हाँ, आप इसके साथ ब्रश कर सकते हैं।
फेस से लेकर मुंह जो हमारा माउथ होता है उसके अंदर के भी जितने भी प्रॉब्लम होते हैं, ये एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल होता है। तो आपकी जो स्किन में, आपके फेस में या फिर आपके मुंह के अंदर अगर बैक्टीरियल कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसे ख़त्म करता है। तो आप सिंपली इसकी इतनी पतली सी एक डंडी आपको लेनी है और उसके साथ आपको यहाँ पर अपने हल्के हाथों से आपको अपने दांत पर मसाज करनी है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, जिस तरह आप ब्रश करते हैं, बट आपको हार्श नहीं होना, बहुत धीरे धीरे आपको इस तरह से ये प्रोसेस करना है। अगर आपको पायरिया की शिकायत है तो ये उसे भी रिमूव करेगी, प्लाक बहुत ज़्यादा आपके दांतों पर है तो ये उसे भी रिमूव करेगी, बशर्ते आपको इसे तकरीबन इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, ठीक है। आपको अच्छे रिजल्ट के लिए इसका यूज़ करना है और यूज़ कैसे करना है वो आपको इस vedio में मैं बता रही हूँ। तो गाइज़ neem की जो टहनियाँ होती हैं, जो छोटी-छोटी टहनियाँ होती हैं, उनके साथ आप ब्रश कर सकते हैं, अपने दांतों के प्लाक को हटा सकते हैं। ये देख सकते हैं neem की जो बहुत सारी पत्तियाँ हैं, neem की टहनियों को इस्तेमाल करके मैंने रिसेंट में ही एक टोनर आप लोगों के साथ शेयर किया है। जी हाँ गाइज़, इसका मतलब ये है कि जो neem की पत्तियाँ होती हैं आपके फेस के लिए, आपकी बॉडी के लिए, आपके हेयर्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। तो इन्हें आप सिंपली आपको लेना है, वॉश करना है और इसे आपको पानी में उबाल कर आप इन पत्तियों के साथ, अगर आपकी स्किन पर, आपके पूरे शरीर पर कहीं बैक्टीरियल प्रॉब्लम है, कहीं इन्फेक्शन हो गया है, आपको इन्फेक्टेड है आपकी स्किन में कहीं कोई दिक्कत है, तो आप इसके पानी, आपको, आपको क्या करना है, आपको इसकी पत्तियाँ लेनी है। तकरीबन आप इसकी तीन से चार टहनियाँ जो मैं आपको दिखा रही हूँ इस टाइम, इस तरह से लेनी है और उसके पत्ते इस तरह आप निकाल लीजिए और नहाने वाले पानी में, जहाँ जिस पानी से आप नहाते हैं उस पानी में उबाल कर आप इसके साथ नहा लीजिए। और हफ्ते में आप ऐसा तीन से चार बार करेंगे तो आपका जो, जो भी आपको इन्फेक्शन है वो धीरे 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 ठीक होने लगेगा। इसके अलावा अगर आपकी स्किन पर कहीं दांत, खाज, खुजली की प्रॉब्लम है या फिर आपको चर्म रोग की कोई दिक्कत है, आपके प्राइवेट पार्ट्स वगैरह में कोई प्रॉब्लम है, ईचिंग से रिलेटेड, फंगल से रिलेटेड आपको ये फंगल इन्फेक्शन है, तो आपको क्या करना है, सिंपली इसका पेस्ट बनाना है। आपको दस से बारह पत्तियाँ लेनी है, उसका एक आप मिक्सिंग जार में इसका पेस्ट बना सकते हैं, आप सिल बट्टे पर इसका पे, पेस्ट बना सकते हैं, आप किसी ओखली में भी इसका पेस्ट बना सकते हैं, ठीक है। अच्छे से आप इसका पेस्ट बना लीजिए और आपको इसके साथ कुछ भी मिक्स नहीं करना है, कुछ भी इसके साथ मिक्स नहीं करना है गाइस आपको। और सिंपली आपको वहाँ इस पेस्ट को लगाना है जहाँ आपको इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, ठीक है। लगाने के बाद आप इसे पंद्रह से बीस मिनट तक इसे वहीं लगा रहने दीजिए। उसके बाद आप इसे नॉर्मल वाटर के साथ वॉश कर सकते हैं। ये बहुत ही नॉर्मल और बहुत ही आसान तरीका है इन्फेक्टेड एरियाज़ और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ ये पत्तियाँ इस्तेमाल करने का तरीका। तो गाइज़ बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल ये जो पत्तियाँ हैं बहुत नॉर्मल तरीके से आपको मिल जाती हैं, बहुत नॉर्मल मतलब बहुत इजीली आपको ये मिल जाती हैं। तो इन पत्तियों को इस्तेमाल करके आप एक पैसा भी खर्च नहीं करेंगे और आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग मिलेंगे। जैसे कि मैंने कहा आपसे, मैंने आपके साथ रिसेंट में एक वीडियो शेयर किया है, टोनर आप किस तरह बना सकते हैं, हेयर टोनर। इसके साथ आप हेयर पैक भी बना सकते हैं। सिंपली आपको इसे पीसना है, जिस तरह मैंने आपको बताया है कि आपको neem की एक पेस्ट कैसे बनाना है। उसको बनाने के बाद आप कोई भी इसमें हेयर ऑयल मिक्स कर दीजिए, उसके बाद आप इसके अंदर थोड़ा सा मेथी पाउडर मिक्स कर दीजिए, उसके बाद आप इसे अप्लाई कीजिए। मेथी दाना भी हमारे हेयर्स के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। neem जो होता है हमारी स्किन के अंदर जो इन्फेक्शन होता है, हमारे ब्लड के अंदर जो इन्फेक्शन होता है, उस इन्फेक्शन को ख़त्म करके हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है, हमारे ब्लड को प्योर करता है। जब हमारा ब्लड प्योर होगा तो हमारा पूरा बॉडी ही अच्छे से वर्क करेगा। आ, सर से लेके पैर तक हमारा एक एक पार्ट हेल्दी रहेगा। तो यहाँ पर मैंने आपके साथ शेयर किया था हेयर टोनर, जो कि आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगी वो वीडियो। तो गाइज़ इस तरह की बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पर मैं पोस्ट करती रहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में एक बेल आइकन उसे भी प्रेस ज़रूर कर लेना। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया neem ki pattiyon k bare में। neem जो होता है एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल होता है। neem खाने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में एक बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो से सबसे पहले नोटिफाई रहें। तो neem की जो टहनी होती है, neem का तना, neem की पत्ती, neem की, यहाँ तक कि neem की छाएँ भी बहुत ही ज़्यादा असरदार होती है। तो गाइज़ ये था मेरा पूरा vedio neem के ऊपर। अगर आप इससे रिलेटेड, इसके अलावा और कुछ भी जानते हैं neem के बारे में तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मिलूंगी नेक्स्ट vedio में कुछ नया और मज़ेदार लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।